लोकसभा चुनाव 2024 में जहां एक तरफ इस बात की चर्चा हो रही है कि akhilesh yadav किस सीट से चुनाव लड़ेंगे और अखिलेश की पार्टी कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगी। जी हां, आप सभी को बता दें तो इन सवालों के जवाब एक एक करके मिलने शुरू हो गए हैं। चर्चा इस बात की थी कि akhilesh yadav कन्नौज सीट से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन हाल ही में भाजपा के सांसद निरहुआ यादव ने उन्हें आजमगढ़ से फिर से चुनौती दी। उन्होंने कहा कि पिछली बार तो 2019 में सपा बसपा महागठबंधन की वजह से वह जीत गए थे, लेकिन अब की बार वह अकेले चुनावी मैदान में उतरेंगे तो हम उनको जरूर हरा देंगे। और ऐसे में आजमगढ़ सीट देखा जाए तो फिलहाल तो भाजपा के खाते में है, तो वह सीट जीतना भी सपा की प्रायोरिटी लिस्ट में आता है, क्योंकि akhilesh yadav ने खुद कहा था कि उन सीटों से उनका इमोशन जुड़ा हुआ है। उनके पिता इस सीट से लड़े थे, सपा का पुराना गढ़ रहा है, भले ही वो इस समय भाजपा के खाते में है, लेकिन सपा उसको अपने खाते में किसी भी हाल में लेकर रहेगी। अब चर्चा इस बात की है कि akhilesh yadav असल में किस सीट से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि उनको लेकर चर्चा थी कि वह कन्नौज से चुनाव लड़ेंगे, तो दूसरी तरफ से निरहुआ यादव ने उन्हें खुली चुनौती दे दी। तो तस्वीरें साफ होती नजर आ रही हैं कि अखिलेश ज्यादा से ज्यादा अगर च-, चर्चा जिस बात की है तो वह कन्नौज सीट की है कि अखिलेश कन्नौज सीट से ही चुनाव लड़ेंगे, सुब्रत पाठक के खिलाफ ही चुनाव लड़ते नजर आएंगे, अपनी पत्नी डिंपल यादव की हार का बदला भी वह लेकर रहेंगे। इसके साथ रही बात निरहुआ यादव की, तो निरहुआ यादव का घमंड तोड़ने का काम चाचा शिवपाल कर सकते हैं, लेकिन चाचा शिवपाल को भी उन्होंने चुनौती दी थी कि कहा था, साफ कहा था कि चाहे चाचा उतरे या चाची, उन सबको ही हरा दिया जाएगा, क्योंकि सपा अब इस सीट पर वापसी नहीं करेगी। भाजपा ने इतने सारे काम कर दिए हैं कि सपा पिछले 25-30 सालों में नहीं कर पाई थी, और इसीलिए सपा ना तो उत्तर प्रदेश में अब दिखाई देगी और ना ही इस सीट पर। तो ऐसे में देखना दिलचस्प रहेगा कि निरहुआ यादव, जिनका इस समय कह सकते हैं काफी कुछ बयानबाजी आ रहा है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष के खिलाफ, ऐसे में समाजवादी अध्यक्ष क्या खुद जवाब देते हैं या अपने चाचा शिवपाल को आगे करेंगे। आप क्या चाहते हैं कि akhilesh yadav किस सीट से चुनावी मैदान में उतरे? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोर रखिएगा, क्योंकि ये सीट काफी कह सकते हैं मजेदार बन चुकी है। इस पर निरहुआ यादव सांसद बने थे हाल ही में, अब ऐसे में उनकी दावेदारी कितनी मजबूत है ये देखना दिलचस्प रहेगा। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।